आज हम एकल स्वामित्व एवं साझेदारी फर्म में अंतर की बात करते हैं, यानी डिफरेंस इन sole proprietorship की बात करें एंड partnership firm की बात कर रहे हैं। तो इसको हम दो भागों में बांट लेते हैं, एकल स्वामित्व और एक साझेदारी की बात करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं जो अंतर का आधार की बात करें कि वैधानिक नियम की बात करें तो एकल स्वामित्व में इसके लिए कोई पृथक वैधानिक अधिनियम नहीं है, जबकि साझेदारी अधिनियम है उसके लिए साझेदारी अधिनियम उन्नीस सौ बत्तीस लागू होता है। अगर हम बात करें सदस्यों की संख्या की बात करें तो जैसा कि नाम से ही प्रतीत होता है कि एकल स्वामित्व में एक से अधिक सदस्य नहीं होते हैं, जो होता है वो एक स्वामी ही होता है। और अगर बात करें साझेदारी फर्म की बात करें तो इसमें न्यूनतम दो सदस्य हैं, अधिकतम बीस सदस्य, और अगर कोई बैंकिंग व्यापार हो तो उसमें दस सदस्यों की संख्या होती है। यानी सामान्य साझेदारी में बीस, बैंकिंग व्यवसाय हो तो दस और कम से कम दो। ऐसी बात करें अनुबंध कॉन्ट्रैक्ट की बात करें, इसमें आपसी समझौते का तो कोई प्रश्न ही नहीं होता। जब एकल व्यक्ति होता है तो उसको कोई समझौते समझौते की आवश्यकता नहीं पड़ती है, जबकि साझेदारी फर्म में आपसी समझौता अथवा अनुबंध होना आवश्यक है। लिखित मौखिक वो अलग बात है। अगर इसके स्कोप की बात करें क्षेत्र की, तो जो एकाकी एकाकी व्यापार या स्वामित्व है वो सीमित क्षेत्र होता है, क्योंकि इसमें एक ही व्यक्ति होता है। जबकि अगर हम बात करें साझेदारी फर्म की तो इसमें विस्तृत होता है, क्योंकि इसमें साझेदार अधिक होते हैं। हित हस्तांतरण की बात करें तो एकाकी व्यापार अपना हित हस्तांतरण करने के लिए पूर्णतः स्वतंत्र है, वो चाहे जिसको अपना उत्तराधिकार या जो भी है बना सकता है। जबकि साझेदारी अपना साझेदार अपना हित स्वतंत्रता से हस्तांतरण नहीं कर सकते। कानूनी जो अड़चने दिक्कतें हैं जो भी हैं उसके कानून के दायरे में रह के ही ये चीज़ कार्य कर सकता है। पूंजी कैपिटल की बात करें तो जैसा प्रतीत होता है कि पूंजी की मात्रा सीमित होती है, क्योंकि इसमें जब एक ही व्यक्ति होता है तो उतने ही पैसे वह लगा सकता है। जबकि साझेदारी में दो या दो से अधिक व्यक्ति होते हैं तो पूंजी की मात्रा वनस्पति इसके ज़्यादा होती है, क्योंकि इसमें सदस्यों की संख्या भी अधिक होती है। रजिस्ट्रेशन की बात करें, एकल स्वामित्व के रजिस्ट्रेशन का तो कोई प्रश्न नहीं उठता। कोई व्यक्ति, मुझे नहीं लगता कि कोई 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 ज़्यादा ही समझदार हो तो अलग बात है, बाकी कोई व्यक्ति उसका रजिस्ट्रेशन नहीं करवाता है। जबकि साझेदारी का रजिस्ट्रेशन ऐच्छिक है, ये सभी साझेदार सहमत हो तो रजिस्ट्रेशन हो सकता है, यानी करवा लेना चाहिए, ज़्यादा अच्छा तो इस, इसी में रहता है, लेकिन ये भी एक ऐच्छिक है। अगर बात करें लाभ हानि का बंटवारे की बात करें कि जब लाभ हानि के बंटवारे की बात करें तो जब एकल स्वामी होता है तो इसमें बंटवारे का तो प्रश्न ही नहीं होता है। समस्त जो लाभ और हानि होगा जिसका अधिकारी भी वही होगा, लाभ होगा तो और हानि होगी तो भी उसी को वहन करनी पड़ेगी। जबकि साझेदारों में लाभ हानि का बंटवारा सभी साझेदारों के मध्य या तो समझौतों के अनुसार या बराबर जैसी भी स्थिति हो वह बंटवारा होता है।
स्थापना की बात करें, एकल स्वामित्व की स्थापना तुलनात्मक रूप से आसानी से की जा सकती है, यानी इसमें ज़्यादा अड़चने या दिक्कतें नहीं आती है, जब चाहे अपना व्यापार शुरू कर सकता है, यानी इच्छिक स्वैच्छिक जो शुरुआत और अंत यूँ कह सकते हैं। जबकि साझेदारी में की स्थापना सुगमता से नहीं की जा सकती, क्योंकि साझेदारों की संख्या इसमें अधिक होती है, व्यक्ति सबकी इच्छा से स्वतंत्र जो निर्णय लेने की इसमें नहीं होती। निर्णय की बात करें, इसमें शीघ्र निर्णय लिए जाते हैं, जा सकते हैं, क्योंकि एक ही व्यक्ति होता है एकल स्वामित्व में, जबकि साझेदारी में शीघ्र निर्णय लेना संभव नहीं है, क्योंकि सभी महत्वपूर्ण कार्य हैं जो सर्वसम्मति से किए जाते हैं या सभी साझेदारी या उनके द्वारा चुने हुए व्यक्तियों द्वारा। गोपनीयता की बात करें तो एकल स्वामित्व में गोपनीयता तो पूर्ण रहती है, इसमें कोई जब एक व्यक्ति रहता है तो उसको पास जो है गोपनीयता भंग नहीं होती, जबकि इसमें गोपनीयता नहीं रहती क्योंकि साझेदारों की संख्या अधिक रहती है, सभी को वो चीज़ मालूम रहती है। अनुपस्थित में हानि, इसमें स्वामित्व की अनुपस्थिति में कारोबार बंद रहता है, जिससे नुकसान होता है। एकल स्वामित्व में जब व्यक्ति अपनी शॉप नहीं खोलता है या तो उसको उस दिन की मेहनताना या लाभ नहीं मिलता, जबकि किसी भी साझेदार की अनुपस्थिति से व्यवसाय को कोई हानि नहीं पहुंचती है, क्योंकि इसमें जो अन्य साझेदार मौजूद होते हैं वो उस कार्य को संचालन कर लेते हैं। उत्तराधिकारी की बात करें, एकल व्यापार की व्यापारी की मृत्यु के पश्चात उसका उत्तराधिकारी उस व्यवसाय का स्वतः ही स्वामी बन जाता है, जबकि साझेदार की मृत्यु के पश्चात उसका उत्तराधिकारी स्वतः ही साझेदार नहीं बनता, या तो लोग उसका सेक्रीफाइस रेशो से उसका वो कर देते हैं या उसका जो अनुपात है उसको आपस में बांट लेते हैं। परामर्श की बात करें, एकल स्वामित्व में स्वयं अकेला ही निर्णय लेने वाला होता है, इसलिए इसमें वह किसी भी प्रकार जो परामर्श है लेने के लिए बाध्य नहीं है, जबकि साझेदारी में सभी प्रकार के निर्णय निर्णयों के लिए सभी साझेदारों से परामर्श लेना अनिवार्य या आवश्यक। ऐसी बात करें प्रबंध में हिस्सेदारी की बात करें कि एकल स्वामित्व में कारोबार का संपूर्ण संचालन प्रबंध नियंत्रण स्वयं को ही करना पड़ता है, इसलिए वह अनिवार्य रूप से कारोबार का प्रबंध एवं संचालक करता है, यानी उसका जो नियंत्रण कंट्रोलिंग या प्लानिंग जो भी कार्य करता है एकल स्वामित्व ही करता है। और जबकि प्रबंध में हिस्सेदारी की बात करें साझेदारी के रूप में, तो साझेदारी में सभी साझेदारों को कारोबार के प्रबंध संचालन में भाग लेने उनकी इच्छा पर निर्भर करता है, जो आपसी समझौते द्वारा तय किया जाता है। तो ये हमने आज एकल स्वामित्व और साझेदारी फर्म में अंतर देखे।